तो हेई नमस्क्राइब दूस्तू कैसे विए आप लोग स्पागत है आपका मेरे एक नए वीडियो में तो बिना टाइम वेस्ट के सीधे आते हैं वीडियो के पॉइंट पर इस इंट्रो के बाद तो जैसे कि आप चांदते हैं कि OBS Studio जो है हमारा Screen Recorder Open Source बहुत दिक्कत करता है कभी-कभी जब भी हम इसमें अपना डिस्प्लेय कैप्चर करने जाते हैं अब जैसे कि आप देख सकते हैं आप डिस्प्लेय कैप्चर में पहले से कर रहा है लिए लिए आपको पहले हटा के दि मतलब प्रॉब्लम तो दिखा दूं क्या होती है प्रॉब्लम तो प्लस पे जाते हो और डिस्प्लेय कैप्चर पे जाते होता है कि तुम्हारा Screen Capture दो अगर यह सही से काम कर रहा होता है तो अभी यहीं पे हमें screen mirroring बिख जाती मतलब अपनी screen दिख जाती कि कैसी अगर भी रिकॉर्ड होगा नहीं चाहे तुम स्टार्ट रिकॉर्डिंग कर दोगे ना में पता चारेगा कि रिकॉर्ड हो रहा है और यह Black Screen तो इसको एक सिंपल सा फिक्स है इसका मतलब यह है कि तुम्हारे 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 लैप्टॉप यूज कर रहे हो रफी शेटिंग में जाओ विंडोज की और सीका सारे समारो ग्राफिक के बाद जो ग्राफिक सेटिंग में जाओ फिर यहां पे ब्राउज कर रहे है तुम्हारे करना है कि OBS studio की जहां पे इंस्टॉल है उसमें जाना है अब कहां इंस्टॉल हैं जोड़ना पड़ेगा यह रहा तो OBS Studio बिन जो बाइलिफाइज होती है उसके बाद 64-bit फिर उसके बाद यहां पर OBS 64.exe यह लॉंचर है एड कर दो इसका फिर यहां पर ऑप्शन में जाओ और इसमें पावर सिविंग कर दो सेव कर दो ठीक है इसके बाद इसके बंद कर दो अब फिर से चला के देखा एक तो तो भाई यही था एक्च्वल फिक्स बागी वीडियो देखो कि यूटूब पर बहुत सारे घुमा फिर आगे बतानी क्या क्या दिखाते हैं एक भी काम बरत करता रहे हैं मैं यह फर्स जो कमेंट चेक कुरें तो बस भाई जही है आज की वीडियो जल्दी से निप्ट साथी पॉइंट पर पॉइंट अगर पसंद आज हो तो लाइक करना तुम्हारा फिक्स हो गया हो तो कमेंट भी कर देना और सुरी यह बैक्राउंड नॉइसे के लिए और पर से पिछे से कुप्ते ही भाग रहे हैं माइक भी बेक आ रहे हैं चलिए मिलते हैं अब अगली बेक्ति कर दो कर देना जुबर